बीजेपी राज में एक बार फिर किसानों को सड़क पर उतरना पड़ा किसान सड़क पर आये तो सरकार को भी बातचीत की मेज पर आना पड़ा और किसानों के आगे जुकना पड़ गया तो आखिर क्या मांगती किसानों की जिसे मानने को मजबूर हुई बीजेपी सरकार देखे ये रिपोर्ट जिसके चलते हाइवे पर दोनों और जाम लग गया किसानों की प्रदशन को लेकर रात में ही पंजाब हर्याणा हाइकोट में मामली की सुनवाई का फैसला कर लिया देर रात तक चली सुनवाई में हाई कोट ने नाराजगी जाहिर करते हुए तुरंथी मामले के समाधान का निर्देश दिया कोट ने प्रिशासन से कहा कि बल प्रेयोग का सहरा अंतिम विकल्प होना चाहिए और वो भी तब जब प्रिशासन के पास कोई दूसरा रास्ता ना हो हाई कोट के सखसरुक को देखते हुए सुबह होते होते हर्याना की खटर सरकार को किसानों के साथ समझोता करना पड़ा इसके बाद किसानों ने नेशनल हाईवे से अपना प्रदर्शन वापस ले लिया किसानों ने आज पूरे हर्याना बंद का भी आहवान किया था जिससे अब टाल दिया गया है भारतिय किसान यूनियन चड़ूनी के नेता गुर्णामजिंग चड़ूनी ने कहा कि हर्याना सरकार ने अब कहा है कि अनाज मंडियों से धान को उठा लिया जाएगा लेकिन आधिकारे खरीद एक अक्टूवर से ही शुरू होगी जिसका एलान सरकार ने पहले किया था अब ये सरकार की परेशानी है कि वो एक अक्टूवर तक अनाज का स्टॉक कहां करती है इसके साथ ही जिन पांच जिलों में उपज ज्यादा होई है वहाँ पर भी खरीद की सीमा 6-8 कुटल प्रती एकर बढ़ा दी गई है दरसल किसानों का कहना था कि सरकार धान खरीदी में देरी कर रही है किसानों को डर था कि उमस और बारिश से उसकी धान की फसल खराब हो जाएगी अधिकांश किसानों के पास फसल के भंडारन की जगा नहीं है इसलिए राजिस सरकार को जल्दी ही फसल खरीज शुरू कर देनी चाहिए किसानों का दावा है कि पहले ही अंबाला कैथल और दूसरे जिलों में किसानों की सेंकडो कुंटल फसल खराब हो गई है फिलहाल किसान सडक से हट गए हैं डीवी लाइफ की रिपोर्ट